सेहत है तो सब कुछ है।
दोस्तों, लंग्स हमारे शरीर का बहुत इंपॉर्टेंट अंग है। हमें सांस लेने में मदद ये लंग्स ही करते हैं। इन्हीं लंग्स से जुड़ी एक जानलेवा बीमारी है Lung Cancer, जिस बीमारी से लाखों लोगों को हर साल जान से हाथ धोना पड़ता है। आंकड़ों पर नजर डालें तो भारत में लगभग 20 लाख पचास हजार लोग कैंसर से ग्रसित हैं। Lung Cancer का पता मरीज में शुरुआती दौर में नहीं चल पाता, जिसकी वजह से इलाज में देर हो जाती है और कई मरीजों की मृत्यु तक भी हो जाती है। इसी विषय पर आधारित है आज का ये एपिसोड। तो आइए जानते हैं Lung Cancer को और करीब से, और इस काम में हमारी मदद करेंगे Dr Manoj Kumar Srivastava, जो देश के जाने माने ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। Doctor, welcome to the show. Doctor, क्या Lung Cancer का इलाज हो सकता है? अगर हाँ, तो इलाज के कितने प्रकार हैं?
आज आधुनिक युग में, आधुनिक मेडिकल साइंस में इतने इलाज आ गए हैं कि अब हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि हम कैंसर पे काबू पा सकते हैं, हम कैंसर को ठीक कर सकते हैं, कैंसर ठीक हो सकता है, बशर्ते दो चीज़ें ध्यान देने वाली बात है। नंबर एक, कैंसर को प्रारंभिक अवस्था में ही पकड़ लिया जाए। कैंसर जितनी जल्दी पकड़ में आएगा उतनी ही जल्दी मरीज के ठीक होने की संभावना होगी, और जैसे जैसे कैंसर लेट होता चला जाएगा उसमें मरीज के सही होने की संभावनाएँ कम होती जाएँगी। तीन तरह के treatment, तीन तरह का इलाज कैंसर का है, किसी भी कैंसर का है, चाहे वो फेफड़े कैंसर हो चाहे कहीं किसी और अंग का। पहला इलाज है सर्जरी, ऑपरेशन के द्वारा कैंसर को शरीर से निकाल देना, ये सर्जरी। दूसरा इलाज है बिजली की सिकाई, जिसको रेडियोथेरेपी बोलते हैं। तीसरा इलाज है कीमोथेरेपी, यानी कैंसर की दवाओं के द्वारा, नस में दवाओं के द्वारा कैंसर पे कंट्रोल किया जाए। कौन सा इलाज किस मरीज के लिए उपयुक्त है ये निर्भर करता है कि मरीज की कैंसर की अवस्था क्या है। प्रारंभिक अवस्था में ऑपरेशन के द्वारा कैंसर को निकाल दिया जाता है, यानी अगर फेफड़े के किसी छोटे से भाग में कैंसर है या किसी एक पर्टिकुलर लोब में कैंसर है तो कैंसर सर्जन उसको लोबेक्टमी करके उस कैंसर को निकाल देते हैं, या कभी-कभी पूरा पूरा फेफड़ा भी एक साइड का निकाल देना पड़ता है, जिसको न्यूमेनेक्टमी कहते हैं। तो सबसे अच्छा इलाज प्रारंभिक अवस्था में है कि अगर उस कैंसर ग्रस्त फेफड़े के भाग को ही निकाल दिया जाए। और आम लोगों में ये धारणा है कि अगर एक फेफड़ा निकल गया तो इंसान जिंदा नहीं रहेगा, ऐसा नहीं है। अगर एक ऊपर वाले ने हमको दो फेफड़े दे रखे हैं, अगर एक फेफड़ा निकाल भी दिया जाए तो दूसरे फेफड़े के सहारे इंसान पूरी ज़िंदगी काट सकता है।
तो प्रारंभिक अवस्था में सबसे अच्छा इलाज है कैंसर सर्जरी, जो कि एक ट्रेंड कैंसर सर्जन के द्वारा ही की जाए। सेकंड, दूसरा इलाज है बिजली की सिकाई, जिसको रेडियोथेरेपी बोलते हैं। रेडियोथेरेपी में रेडियो एक्टिव रेज होती हैं, रेडियोधर्मिता किरण जिनको बोलते हैं, उनके द्वारा कैंसर की कोशिकाओं को नष्ट किया जाता है। कभी-कभी रेडियोथेरेपी प्राइमरी treatment भी होता है, मतलब उसमें केवल रेडियोथेरेपी से भी इलाज किया जाता है, साथ में कीमोथेरेपी को मिला के, और कभी-कभी ऑपरेशन के बाद भी रेडियोथेरेपी की ज़रूरत पड़ती है। उस दशा में रेडियोथेरेपी को एडजुवेंट रेडियोथेरेपी बोला जाता है। इसके अलावा एक इलाज और है कीमोथेरेपी। कीमोथेरेपी साधारणतः उन मरीजों को दी जाती है जब जिनमें ऑपरेशन संभव नहीं होता या कैंसर अंतिम अवस्था में पहुंच जाता है। उस दशा में कीमोथेरेपी को जब देते हैं तो उसको बोलते हैं पैलिएटिव कीमोथेरेपी। मसलन मरीज की ज़िंदगी को लंबा करने और उसके जो सिम्टम होते हैं, उसको जो तकलीफ़ें होती हैं, उनको कम करने के लिए कैंसर की दवा दी जा सकती है, जिससे कि मरीज के कष्ट कम हो और उसकी ज़िंदगी लंबी हो सके।
Like, share, subscribe for more such informative videos.